करते हैं अपन। प्रमाणादर्थ संसिद्धि तदाभासात् विपर्ययः इति वक्ष्ये तयोर्लक्ष्म सिद्धमल्पं लघीयसः। माणिक्य नंदी आचार्य द्वारा रचित परीक्षामुख सूत्र, जिसके तीन परिच्छेदों की चर्चा हम यहाँ पर कर चुके हैं। पहले परिच्छेद में प्रमाण का स्वरूप, दूसरे परिच्छेद में प्रमाण के भेद और प्रत्यक्ष प्रमाण का स्वरूप, और तीसरे परिच्छेद में परोक्ष प्रमाण का स्वरूप यहाँ पर बताया गया। ठीक है? अब यहाँ पर हम चौथे परिच्छेद में प्रमाण के विषय संबंधी चर्चा करने वाले हैं कि प्रमाण का विषय क्या होता है। ठीक है? चलिए अपन यहाँ पर पहले सूत्र से प्रारंभ करते हैं। सामान्य विशेषात्मा तदर्थो विषयः। सामान्य विशेषात्मा तदर्थो विषयः। एक बार बोलिए आप लोग, बोल पा रहे हैं? चलिए आसान है ये। देखिए, सामान्य विशेष आत्मा तत् अर्थ विषयः। अब यहाँ चौथे परिच्छेद में क्या शुरू हो रहा है? प्रमाण का विषय क्या है? ठीक है, प्रमाण किसे विषय बनाता है? तो यहाँ कह रहे हैं भाई, प्रमाण सामान्य और विशेष दोनों को ही विषय बनाता है। आंसर समझ में आया? सामान्य और विशेष आत्मा। आत्मा का मतलब यहाँ वो आत्मा माने वो जीव वाला आत्मा नहीं, सामान्य विशेषात्मक या सामान्य और, और विशेष स्वरूप वाली वस्तु ही तद अर्थो विषय, उस प्रमाण का विषय है। सामान्य विशेषात्मक जो वस्तु है वह वस्तु ही प्रमाण का विषय है। ठीक है, देखिए अगर हम एक शब्द में कहें तो प्रमाण का क्या विषय है, तो कहेंगे सामान्य विशेषात्मक वस्तु। ठीक है, या कहें वस्तु कैसी है वस्तु कि सामान्य विशेषात्मक। ठीक है, तो प्रमाण का विषय सामान्य भी है और विशेष भी है। आप सभी ये लोग जानते हैं कि जैन धर्म जो है वो अनेकांतात्मक है। ठीक है, प्रमाण का विषय अभी सामान्य और विशेष क्या होता है ये सब आगे चर्चा आएगी, ठीक है, इसलिए मैं नहीं कर रहा। सामान्य क्या होता है, देखो कई मतावलंबी ऐसे हैं जो प्रमाण का विषय सिर्फ सामान्य को ही मानते हैं और कहते हैं कि सामान्य ही मात्र प्रमाण का विषय है।
ठीक है? और कई होते हैं जो कहते हैं कि विशेष मात्र ही प्रमाण का विषय है। हमारे जैन धर्म में सामान्य और विशेष आत्मक वस्तु को प्रमाण का विषय कहा गया है। माने ना तो सामान्य ना विशेष, सामान्य विशेषात्मक वस्तु ही प्रमाण का विषय होती है। ठीक है? और जैसे अन्य अन्य जो बौद्ध हैं, सांख्य हैं, नैयायिक हैं, वैशेषिक हैं, अद्वैतवादी आदि दर्शन, ये दोनों रूप माने सामान्य विशेषात्मक नहीं मान करके या तो एकांत रूप से सामान्य मानते हैं या एकांत रूप से विशेष मानते हैं, लेकिन हम सामान्य विशेषात्मक मानते हैं। कैसे, क्यों, सही है, क्या नहीं है, ये धीरे धीरे आगे चर्चा आएगी। देखिए दूसरे नंबर सूत्र की ओर बढ़ते हैं। देखिए पहले नंबर सूत्र में क्या बताया गया कि प्रमाण का विषय सामान्य और विशेषात्मक है, ठीक है। अब यहाँ सामान्य और विशेषात्मक वस्तु कैसे है, उसके स्वरूप को सिद्ध करने के लिए हेतु देते हैं। आपको पता है, आप अब समझदार हो गए हैं, किसी भी वस्तु की सिद्धि, किसी भी वस्तु की सिद्धि माने हमारे पक्ष की सिद्धि, साध्य की सिद्धि किससे होती है? हेतु से होती है, ठीक है। तो हेतु आवश्यक है। देखिए अब यहाँ पर दूसरे नंबर सूत्र में वस्तु जो सामान्य विशेषात्मक है, इस पक्ष को सिद्ध करने के लिए आचार्य यहाँ हेतु देते हैं। अनुवृत्त व्यावृत्त प्रत्यय गोचरत्वात् पूर्वोत्तराकार परिहार वाप्ति स्थिति लक्षण परिणामेनार्थ क्रिया उपपत्तेश्च। बड़ा सूत्र है, एक बार फिर से बोलूं। देखिए, अनुवृत्त व्यावृत्त प्रत्यय गोचरत्वात् पूर्वोत्तराकार परिहारा वाप्ति स्थिति लक्षण परिणामेनार्थ क्रियोपपत्तेश्च। एक बार बोलिए आप लोग। आ रहे बोलने में? बोल पा रहे हैं? बोलवा लूं?
चलिए भरोसा करते हैं और समय बचाते हैं और हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है? देखिए, मैं आपको ये सूत्र बड़ा है इसलिए सूत्र में नहीं उलझाऊँगा, मैं आपको डायरेक्ट अर्थ बताता हूँ, हेतु बताता हूँ जो आचार्य देते हैं। आचार्य कह रहे हैं कि पदार्थ अथवा वस्तु कैसी है? सामान्य और विशेषात्मक है। देखो समझना आप इसको, एक देखो दो अलग-अलग चीजें हैं, मैं ध्यान चाहूँगा आप लोगों का। प्रमाण का विषय क्या है? सामान्य विशेषात्मक। क्यों सामान्य विशेषात्मक क्यों है? क्योंकि वस्तु सामान्य विशेषात्मक है। देखो समझिए, प्रमाण पदार्थों को जानता है, ठीक है, स्वपूर्वार्थ व्यवसायात्मकम ज्ञानम प्रमाणम, ज्ञान ही प्रमाण है जिसमें स्व और पर दोनों आते हैं, ठीक है। तो चाहे स्व हो चाहे पर हो, दोनों ही क्या है? पदार्थ हैं, दोनों ही वस्तु हैं। और वस्तु कैसी होती है? वस्तु होती है सामान्य और विशेषात्मक। वस्तु का नेचर ही ऐसा है कि वो सामान्य भी है और विशेष भी है, इसलिए उस वस्तु को विषय करने वाला जो प्रमाण है वह प्रमाण भी सामान्य और विशेषात्मक होता है। समझ में आया क्या कहा मैंने? नेटवर्क की प्रॉब्लम तो नहीं है? आप लोगों को आवाज आ रही है? आवाज आ रही है आप लोगों को? आवाज आ रही है? चलिए, वो थोड़ा नेटवर्क का इश्यू हो रहा था। देखिए, मैंने जो लास्ट बात कही वो आप लोगों को समझ में आई? मैंने आपसे ये कहा कि प्रमाण क्या है? देखो प्रमाण का विषय क्या है, हम इसकी बात कर रहे हैं। तो प्रमाण क्या करता है? प्रमाण ज्ञान ज्ञान को प्रमाण कहते हैं। किसे जानता है? वस्तु को जानता है। वस्तु कैसी है? वस्तु बाय नेचर बाय डिफ़ॉल्ट ही सामान्य और विशेषात्मक है। माने वो सामान्य भी है और विशेष भी है। इसीलिए उस वस्तु को जानने वाला ज्ञान भी कैसा हुआ? माने विषय जो हुआ वो भी क्या हुआ? क्योंकि वस्तु को ही तो जान रहा है और वस्तु को जानने वाला जो प्रमाण है वह भी कैसा हुआ? सामान्य विशेषात्मक हुआ, ठीक है? तो वस्तु भी सामान्य विशेषात्मक होती है और प्रमाण का विषय भी क्या होता है? सामान्य और विशेषात्मक होता है, ठीक है? अब देखिए, पदार्थ सामान्य और विशेषात्मक होता है, क्यों होता है? देखिए पहला रीजन, पदार्थ अनु पदार्थ अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय का विषय है। ये नए शब्द हैं लेकिन स्वरूप बहुत इजी है। देखिए सूत्र में सबसे पहले लिखा है ना, अनुवृत्त व्यावृत्त प्रत्यय गोचरत्वात्, ये पहला हेतु है कि भाई वस्तु सामान्य विशेषात्मक होती है। हेतु नंबर एक, क्योंकि वस्तु में अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय का विषय है। अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय, ठीक है। एक रीजन पहले ये समझ लीजिए। दूसरा रीजन क्या है कि पूर्वोत्तर आकार परिहार, वस्तु पदार्थ में पूर्व आकार का व्यय होता है, उत्पाद व्यय द्रव्यात्मक होती है वस्तु, वो ही बता रहे हैं, ठीक है। उसी को उसी का जो क्या शब्दावली का प्रयोग कर रहे हैं। पूर्वोत्तर आकार परिहार, ठीक है, पूर्व और उत्तर आकार का परिहार, नहीं माने पूर्व आकार का परिहार और उत्तर आकार की प्राप्ति और स्थिति लक्षण, और स्थिति लक्षण परिणाम के साथ अर्थ क्रिया उपपत्तिश्च, अर्थ क्रिया पाई जाती है। अर्थ क्रिया समझते हैं? अर्थ क्रिया होती है प्रयोजनभूत क्रिया। वस्तु में जो वस्तुत्व नाम का गुण होता है ना, वस्तु में वस्तुत्व नाम का गुण होता है और उस वस्तुत्व नाम के गुण के कारण ही वस्तु वस्तु कहलाती है।
जैसे द्रव्यत्व गुण के कारण द्रव्य कहलाता है, अस्तित्व गुण के कारण सत कहलाता है, अस्थि कहलाता है, ऐसे वस्तुत्व के कारण वह वस्तु कहलाती है। वस्तुत्व गुण क्या होता है? जिस शक्ति के कारण द्रव्य में प्रयोजन भूत क्रिया होती रहती है, अर्थ क्रिया होती रहती है। और अर्थ क्रिया कब हो पाएगी? अर्थ क्रिया तभी हो पाएगी जब वस्तु उत्पाद, व्यय और द्रव्यात्मक होगी। ठीक है? दो हेतु समझ में आए? अभी पहले रफली समझिए, फिर हम डिटेल में भी जाएँगे। फिर सामान्य समझिए, फिर हम विशेष में भी जाएँगे। ठीक है? सामान्य और विशेष को समझने के लिए पहले सामान्य समझिए। मैं यहाँ शब्दों से खेलने की कोशिश कर रहा था, आप लोग पकड़ पाए हो तो देखिए। <laughs> दो हेतु दिए, वस्तु सामान्य विशेषात्मक होती है, इसके दो हेतु हैं। पहला क्या है कि भैया वस्तु जो है वो अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय का विषय है। ठीक है? दूसरा हेतु क्या दिया कि पूर्व पदार्थ का व्यय, माने वस्तु में जो पूर्व आकार होता है, पूर्व पर्याय जो होती है, उसका व्यय, उत्तर आकार की प्राप्ति और स्थिति लक्षण रूप अर्थ क्रिया होती रहती है। अब समझ में आया? ये दो हेतु पहले सामान्य रूप से समझ में आए, अब देखिए विशेष समझते हैं। अनुवृत्त प्रत्यय क्या होता है, इसे समझिए। पदार्थों में समानता को बतलाने वाला जो ज्ञान होता है वह होता है अनुवृत्त प्रत्यय। मैं एग्जाम्पल भी दूँगा, लेकिन पहले आप डेफिनेशन समझ लीजिए। पदार्थों में समानता को जो बतलाता है, ठीक है, भिन्न भिन्न पदार्थों में जो समानता को बतलाता है, ऐसे ज्ञान को क्या कहते हैं? अनुवृत्त प्रत्यय कहते हैं। जैसे ये भी क्या गाय है, ये भी गाय है, जो ये भी गाय है, सामने से जो आ रही है वो भी गाय है। ये गाय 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 भिन्न भिन्न पदार्थों में एक सामान्य समानता को बतला रहा है, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है? अनुवृत्त प्रत्यय। ठीक है, आप भी साधर्मी हो, आप भी साधर्मी हो, आप भी साधर्मी हो, ये भी साधर्मी है, वो भी साधर्मी है, तो ये क्या हो गया? अनुवृत्त प्रत्यय हो गया, क्योंकि पदार्थों में समानता का ज्ञान हो रहा है। आप भी जैन हो, ये भी जैन है, वो भी जैन है, ठीक है, ये भी क्या है? अनुवृत्त प्रत्यय है। समझ में आया? ठीक है, अब पढ़ते हैं व्यावृत्त प्रत्यय क्या होता है। व्यावृत्त प्रत्यय होता है कि पदार्थों में भिन्नता को बतलाने वाला जो ज्ञान है वह व्यावृत्त प्रत्यय है। अनुवृत्त प्रत्यय समानता को बतलाता है, व्यावृत्त प्रत्यय भिन्नता को बतलाता है।
ठीक है? जैसे भिन्नता को कैसे कि ये काली गाय है, ये गोरी गाय है, ये ये गाय की भी अलग अलग ब्रीड होती हैं, ये गिर गाय है, ये फलानी गाय है तो ये जो हम इस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ना, उसे कहेंगे व्यावृत्त प्रत्यय। पहले तो हमने कहा कि आप सभी जैन हैं, फिर हमने कहा कि ये ज्योति जी हैं, ये यशवंत जी हैं, ये शशि जी हैं, ये सुधा जी हैं, ये सीमा जी हैं। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं अब? व्यावृत्त प्रत्यय कर रहे हैं। अब देखो आप साधर्मी भी हो, माने सामान्य भी हो, और फिर अलग अलग जो आपके नाम है वो विशेष भी हो, तो सामान्य और विशेषात्मक आप हो कि नहीं? ठीक है? सामान्य रूप से देखा जाए तो हम सभी भारतीय हैं, भारत में रहने वाले, इंडिया में निवास करने वाले, हम सभी क्या हैं? भारतीय हैं। लेकिन भारतीय होने के बावजूद भी कुछ नॉर्थ इंडियन है, साउथ इंडियन है, ठीक है, तो ये गुजराती हैं या मराठी हैं या मारवाड़ी हैं, है ना, इस तरीके से अलग अलग ये जैनों में भी फिर हमने शुरू कर दिया विशेष विशेष विशेष, ये खंडेलवाल हैं, ये पोसवाल हैं, और पता नहीं कौन कौन से हैं, है ना, ये लवेचू हैं, ये गोलन हारे हैं, ये अग्रवाल हैं, पता नहीं क्या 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 चल रहा है। तो ये सब क्या है, हमारा विशेष है, ठीक है। तो वस्तु सामान्य विशेषात्मक होती है, हाँ, अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय वस्तु में ये पाया जाता है, इसलिए सामान्य विशेषात्मक होती है। ये तो पहले ही बात कही। दूसरी बात क्या कही? दूसरी बात ये कही कि वस्तु पूर्व आकार का त्याग करता है, माने पूर्व पर्याय का त्याग, अगली नेक्स्ट उत्तर पर्याय की प्राप्ति और उत्पाद और व्यय होने पर भी उसका ध्रौव्यत्व पना। ठीक है, तो जो ध्रौव्य है वह क्या है? सामान्य है, क्योंकि वही कंटिन्यूटी में पाया जा रहा है समान रूप से। और जो उत्पाद व्यय उत्पाद व्यय हो रहा है वह क्या है? विशेष है। ठीक है, अब वस्तु स्वभाव से ही उत्पाद व्यय ध्रौव्यात्मक है, तो उत्पाद व्यय होने से विशेष है और ध्रौव्य होने से सामान्य सामान्य है। अब चूँकि वस्तु उत्पाद व्यय और ध्रौव्य है, इससे ये सिद्ध हो गया कि वस्तु सामान्य और विशेषात्मक है। ठीक है, इस प्रकार यहाँ पे वस्तु सामान्य विशेषात्मक, वस्तु सामान्य विशेषात्मक है, इसके दो हेतु बताए, अनुवृत्त प्रत्यय और व्यावृत्त प्रत्यय होने के कारण और उत्पाद व्यय ध्रौव्य होने के कारण। ठीक है, समझ में आया? उत्पाद व्यय ध्रौव्य आप लोग समझते ही होंगे, इसलिए अपन आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे सामान्य के भेद बताए जा रहे हैं। सामान्य कितने प्रकार का होता है? देखिए, सामान्य के भेद बताते हुए आचार्य तीसरे नंबर सूत्र में कहते हैं सामान्यम द्वेधा। कितने प्रकार का हो गया सामान्य? द्वेधा, दो प्रकार का हो गया। कौन कौन सा? तिर्यक ऊर्ध्वता भेदात।
ठीक है, एक तो तिर्यक सामान्य और एक ऊर्ध्वता सामान्य, ये दो भेद हो गए। सामान्यम द्वेधा तिर्यक ऊर्ध्वता भेदात। इस प्रकार से सूत्र का अर्थ यहाँ ये हो गया कि सामान्य दो प्रकार का होता है, एक तिर्यक सामान्य और एक ऊर्ध्वता सामान्य। ठीक है, अब तिर्यक सामान्य का क्या स्वरूप है, इसको यहाँ पर चौथे नंबर सूत्र में बताया जा रहा है। देखिए बढ़ते हैं चौथे नंबर सूत्र की ओर। सदृश परिणामस्तिर्यक खंड मुंडादिषु गोत्ववत। सदृश परिणामस्तिर्यक खंड मुंडादिषु गोत्ववत। सूत्र बोल लीजिए एक बार आप लोग। ठीक है, बोल पा रहे हैं? चलिए, अब तिर्यक सामान्य का स्वरूप बता रहे हैं। अगर आप लोग सूत्र को सही से पढ़ा होगा तो मेरे ख्याल से आप स्वरूप समझ गए होंगे। सदृश परिणामस तिर्यक, सदृश परिणामों को बतलाने वाला तिर्यक सामान्य है। ठीक है, अनेक वस्तुओं में सदृश परिणाम को, माने वो फैक्टर, वो चीज जिसके कारण हम सदृशता बता सकें, समानता को बता सकें। ठीक है, अंतर तो बहुत होता है, सब लोग यूनिक भी हैं और सब लोग सेम भी हैं। एक दृष्टि से देखा जाए तो सब सेम है, माने सामान्य है। एक दृष्टि से देखा जाए तो सभी यूनिक है, माने विशेष है। ठीक है, देखिए अनेक वस्तुओं में सदृश परिणाम को क्या कहते हैं? तिर्यक सामान्य कहते हैं। जैसे खंडी मुंडी आदि गायों में गायपना। क्या कह रहे हैं? खंड मुंडा दिशु, माने खंडी और मुंडी गायों में क्या? गोत्ववत गायपना। खंडी मुंडी समझते हैं आप लोग? खंडी मुंडी क्या होता है? खंडी वो होता है ना, खंडित, प्रतिमा खंडित हो गई ऐसा बोला जाता है, मूर्ति खंडित हो गई। तो खंडी क्या होता है? खंडी वो होता है जिस गाय का पैर टूट जाता है, तो वो भी खंडित हो गई। ठीक है, तो जिस गाय का पैर टूट जाता है उसे खंडी कहते हैं, जिस गाय का सींग टूट जाता है उसे मुंडी कहते हैं। <laughs> ठीक है, तो इसमें बोलते हैं खंडी मुंडी, खंड मुंडादिशु। भले ही किसी गाय का पैर टूट गया हो, भले ही किसी गाय का सींग टूट गया हो, लेकिन उसको टूट जाने के बावजूद भी टूट जाने के बावजूद भी उसमें गायपना होता है कि नहीं होता है? होगा ना? एक मनुष्य के हाथ नहीं है, पैर भी कट गए, ठीक है? अब बताओ उसमें मनुष्यपना है कि नहीं है? ठीक है? खंड मुंड आदि होने पे भी, मुंड तो सींग तो नहीं होते, लेकिन खंडित होने पर भी मनुष्य में मनुष्यपना पाया जाता है। ऐसे ही एक गाय खंडित है, एक गाय मुंडी है, तो खंडी गाय में, मुंडी गाय में गायपना जो है, ठीक है? आप लोग जानते हैं कुत्तों की बहुत सारी ब्रीड होती है, सभी की होती है, सिर्फ कुत्तों की नहीं होती है, लेकिन कुत्तों को पाला जाता है ना, बहुत अलग-अलग तरीके की ब्रीड होती है, ठीक है ना? ये पता नहीं मुझे तो दो चार ही नाम पता है, ये जर्मन शेफर्ड है, ये ये है, ये वो है, फलाना है, ये वोडाफोन वाला कुत्ता है, ऐसे ऐसे बहुत ज्यादा है ना, ये वाला, ये वो वाला, वो फलाना वाला। लेकिन उन सब में एक जो कुत्ता पना है, है ना, जो अब क्या गए, हाँ वही जो सभी कुत्ते हैं, ठीक है। <laughs> वो एग्जाम्पल आप चेंज भी कर सकते हो अगर आप ऐसे हंसी आ रहे हो। आजकल कुत्ता तो एक वो हो गया है ना, गुस्से में अपन बोलते हैं तो थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, है ना। अब जैसे हम ये कहें ये इंडियन है, ये पाकिस्तानी है, ये चाइनीज है, ये थाईलैंड वाले हैं, है ना, ये अमेरिकन है, ये रशियन है, तो ये डिफरेंस होता है ना सभी में, ये साउथ अफ्रीकन है, लेकिन उन सभी में क्या है, एक ह्यूमैनिटी है। बोला जाता है कि नहीं बोला जाता है आज कि भाई कोई भी हो, लेकिन हम सबसे पहले मानव हैं, हम ह्यूमन हैं। क्यों? क्योंकि तुम भेद मत करो, तुम विशेष में मत जाओ। विशेष होने पर भी माने, हाँ माना कि आप अमेरिकन हो और आप इंडियन हो, लेकिन ऐसा भेद होने के बावजूद भी आप हो तो सभी ह्यूमन। कहा जाता है कि नहीं कहा जाता है? माने वस्तु सामान्य भी है और विशेषात्मक है, अपने आप सिद्ध हो गई कि नहीं हो गई? ठीक है, तो जहाँ हम समानता को बताते हैं कि आप भी ह्यूमन हो, आप भी ह्यूमन हो, आप भी ह्यूमन हो, तो उसे क्या कहते हैं? ये सामान्य कहते हैं। ठीक है, जैसे अनेक मनुष्यों में मनुष्यत्व, अनेक जीवों में जीवत्व, बोलो करते हैं कि नहीं करते हैं? देखो भाई, सिर्फ आप ही जीव थोड़ी ना, वो चींटी भी जीव है, ठीक है। वो छोटे मोटे जो कीड़े मकोड़े मक्खी मच्छर आदि जो है ना, बिच्छू आदि जो है, मकड़ी आदि जो है, सर्प आदि जो है, वे भी क्या है? जीव है। जब हम जीव के, मतलब जीवों में जो जीवत्व पाया जाता है वो क्या है? तिर्यक सामान्य। समझ में आ गया?
ठीक है? अनेक वस्त्रों में जो वस्त्रपना जो है वो क्या पाया है? वस्त्रत्व जो होगा वो क्या हो गया? तिर्यक सामान्य। आपने कहा कपड़ा ले आओ, तो हमने कोई भी कपड़ा उठा के आपको दे दिया, फिर आप ए है ये तो पीला है, ये तो नीला है, ये तो कॉटन का है, ये तो और भी जितने जितने होते हैं ना, ये तो उसका है, ये तो इसका है, ये तो पापा का है, ये तो मम्मी का है, ये भी तो सब विशेष है। ठीक है? तो फिर भी आपने तो कपड़ा बोला था ना, तो हम कपड़ा ले आए। इन सभी वस्त्रों में एक वस्त्रत्व पाया जाता है, कपड़ा पना पाया जाता है। अलग अलग होने पर भी ये कॉटन है, ये सिल्क है, और पता नहीं क्या जो भी जो भी होता है, सिल्क तो खैर अपन यूज करते भी नहीं, बहुत हिंसात्मक चीज होती है। और भी जो जो भेद होते हैं, नायलॉन है, जो भी है, है ना, तो उनमें जो एक वस्त्रत्व पाया जाता है वह क्या कहलाएगा? तिर्यक सामान्य कहलाएगा। ठीक है, समझ में आ गया तिर्यक सामान्य? चलिए अब हम समझते हैं ऊर्ध्वता सामान्य को पाँचवें नंबर सूत्र में। परापर विवर्त व्यापी द्रव्य मूर्धता मृदवी स्थासादिषु। परापर विवर्त व्यापी द्रव्य मूर्धता मृदवी मृदिव स्थासादिषु। सूत्र बोलिए, देखिए, पर अपर विवर्त व्यापी द्रव्यम ऊर्ध्वता मृदा इव स्थास आदिषु। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए। पर अपर विवर्त व्यापी द्रव्यम ऊर्ध्वता मृद मृदा इव स्थास आदिषु। ठीक है, देखिए ऊर्ध्वता सामान्य किसे कहते हैं? पर अपर, पर माने पहले और अपर माने बाद। ठीक है, पर अपर का मतलब पहले, पर का मतलब पहले और अपर माने बाद, और विवर्त का मतलब होता है पर्याय, और व्यापी माने रहने वाला, माने पहले की पर्याय में और बाद की पर्यायों में रहने वाले द्रव्य को ऊर्ध्वता सामान्य कहते हैं। पर अपर विवर्त व्यापी द्रव्यम ऊर्ध्वता। समझ में आया? पहले और बाद की सभी पर्यायों में रहने वाला जो द्रव्यम है, द्रव्य है, उससे क्या कहते हैं? ऊर्ध्वता सामान्य कहते हैं। समझ में आया? अब पहले और बाद की पर्याय से क्या तात्पर्य है? देखिए एग्जाम्पल, मृदा इव, मिट्टी की तरह, कैस किधर? स्थास आदिशु, स्थास आदि में। ये स्थास पढ़ा है ना अभी?
याद है? स्थास, कोश, कुसूल, है ना? ये सब पर्याय हैं घड़े बनने से पहले की। तो इन सब में क्या पाया जाता है? एक मिट्टी पना पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है? ठीक है? तो इनमें एक जो मिट्टी पना पाया जाता है कि पूर्व की पर्याय में भी क्या था? मिट्टी थी। अभी वर्तमान की पर्याय में भी मिट्टी है। भविष्य की में घड़ा बन गया तब भी क्या है? मिट्टी है। ठीक है? घड़ा टूट गया तब भी क्या है? मिट्टी है। पानी में मिला के गल गया तो भी वो क्या है? मिट्टी है। तो इसमें जो सामान इन भिन्न भिन्न पर्यायों में भी जो एक सामान्य पना है, ठीक है, वह क्या है? अलग अलग पर्यायों में भी जो रहने वाला द्रव्य है उसे क्या कहते हैं? ऊर्ध्वता सामान्य कहते हैं। ठीक है, हम मनुष्य हैं तो भी क्या है अभी? मनुष्य पर्याय में है तो क्या है? जीव है। नारक आदि पर्यायों में थे तब भी क्या थे? जीव थे। अन्य अन्य किसी देवगति आदि पर्यायों में होंगे तो भी क्या होंगे? जीव होंगे। सिद्ध भी बन जाएँगे तो भी क्या होंगे? जीव ही होंगे। तो इन भिन्न भिन्न पर्यायों में जो एक पना पाया जा रहा है उसके कारण क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ऊर्ध्वता सामान्य। ठीक है, तिर्यक सामान्य तो अलग अलग था, अलग अलग द्रव्यों में जो पाया जा रहा था, अलग अलग गायों में जो एक गाय पना पाया जा रहा था। ऊर्ध्वता सामान्य एक ही द्रव्य में जो अन्य अन्य पर्याय हो रही हैं उनमें समानता को बताया जा रहा है। ठीक है, इसे कहते हैं ऊर्ध्वता सामान्य। चलिए, समझ में आ गया? तो सामान्य स्वरूप समझ में आ गया? सामान्य किसे कहते हैं, सामान्य के कितने भेद हैं? चलिए अब विशेष की समय है अपने पास तो विशेष की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, छठवें नंबर सूत्र, विशेषश्च। विशेषश्च देखिए, और विशेष के भेद बता रहे हैं। कौन कौन से हैं विशेष के भेद? पर्याय व्यतिरेक भेदात। सामान्य की चर्चा हो गई, अब पर्याय व्यतिरेक भेदात, बहुत इजी है। इसका मतलब विशेष के दो भेद हो गए। कौन कौन से दो भेद हो गए? एक तो पर्याय विशेष और दूसरा व्यतिरेक विशेष। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। पर्याय विशेष का स्वरूप बताते हैं आठवें नंबर सूत्र में।
आज एक अध्याय पूरा हो जाएगा अपना, ये चतुर्थ अध्याय। देखिए जल्दी से बढ़ते हैं, है ना? आज पूरा ही करेंगे। एकस्मिन् द्रव्ये क्रम भाविनः परिणामः पर्याय आत्मनि हर्ष विषादादिवत। बोलिए एक बार, इजी है। ठीक है? देखिए, अब पर्याय विशेष बता रहे हैं, आप लोगों को ध्यान होगा उत्पाद व्यय कोई उत्पाद व्यय के माध्यम से यहाँ बताने वाले हैं। कैसे उत्पाद व्यय के माध्यम से? देखिए, एकस्मिन् द्रव्ये, एक ही द्रव्य में क्रम भाविना परिणाम, क्रम से होने वाले भावों को पर्याय कहते हैं। कहते हैं कि नहीं कहते हैं? एकस्मिन् द्रव्ये क्रम भाविना परिणामः पर्याय, एक ही द्रव्य में क्रम से होने वाले भावों को, परिणामों को, परिणमन को, परिणमन, परिणाम, परिणाम माने परिणमन को पर्याय कहते हैं। कैसे? जैसे आत्मनि हर्ष विषाद आदिवत, जैसे कि आत्मा में हर्ष और विषाद आदि पर्याय होती हैं, सुख और दुख आदि पर्याय होती हैं। समझ में आ गया? पर्याय विशेष, क्रम से जो एक द्रव्य में क्रम से जो परिणमन होता है उसे क्या कहते हैं? पर्याय विशेष कहते हैं। जैसे आत्मा में सुख, दुख इत्यादि जो पर्याय होती हैं, ठीक है। आम में हरी, पीली, फिर वो धीरे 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 करके वो जो परिणमन होता है ना, वो सब जो पर्याय होती हैं। वैसे ही जीवादि सभी द्रव्यों में जो क्रमशः होता है, क्रमबद्ध पर्याय, ठीक है, क्रमशः पर्याय कैसे होती हैं? क्रमशः होती हैं, ठीक है। तो उन पर्यायों का जो क्रम पूर्वक होती हैं, ठीक है, जैसे बाल अवस्था है, फिर युवा अवस्था है, फिर वृद्ध अवस्था है, ठीक है, ऐसा जो होता है वो क्या कहलाती है? पर्याय कहलाती है, ठीक है, पर्याय विशेष, ठीक है, विशेष का ये भेद हो गया एक। दूसरा व्यतिरेक विशेष का स्वरूप अब देखिए आगे नौवें नंबर सूत्र में बता रहे हैं। अर्थांतर्गतो विसदृश परिणामो व्यतिरेको गो महिषादिवत। अर्थांतर्गतो विसदृश परिणामो व्यतिरेको गो महिषादिवत। एक बार बोलिए आप लोग।
देखिए, अर्थांतर्गतो एक पदार्थ की अपेक्षा दूसरे पदार्थ में जो विसदृश परिणामों, ठीक है, विसदृश माने भिन्न भिन्न, अलग अलग, एक पदार्थ से अर्थांतर्गतो माने एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में जो विसदृश भिन्न भिन्न परिणामों माने परिणमन पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? व्यतिरेको, उसे कहते हैं व्यतिरेक विशेष। कैसे? जैसे कि गो महिष आदिवत, ठीक है, गो महिष आदिवत माने गो का मतलब है गाय और महिष का मतलब है भैंस। गाय और भैंस में अंतर पाए अलग अलग होते हैं। गाय में और भैंस आदि में जो भिन्नता होती है, यह किसका एग्जाम्पल हो गया? व्यतिरेक विशेष का एग्जाम्पल हो गया। ठीक है, समझ में आ गया आप सभी लोगों को? तो इस प्रकार से ये लाल गाय है, ये काली गाय है, ये भी क्या हो गया? व्यतिरेक हो गया। फिर ये गाय, ये सजातीय व्यतिरेक हो गया, सजाति में भिन्नता हो गई। ठीक है, जैसे हम कहें ये तो इंसान है और ये जानवर है, फिर तो वे विजातीय हैं दोनों। फिर एक ही इंसान में ये नॉर्थ इंडियन है, ये साउथ इंडियन है, तो ये सजातीय भिन्नता हो गई। ठीक है, अपनी ही जाति में भिन्नता और फिर दूसरी जाति में जो भिन्नता होती है, यह भी सब व्यतिरेक विशेष के अंतर्गत आते हैं। इस प्रकार वस्तु कैसी है? सामान्य विशेषात्मक है। तो जब वस्तु सामान्य विशेषात्मक है तो वस्तु को जानने वाला जो प्रमाण है उसका भी विषय क्या हो गया? प्रमाण किसको जानेगा? प्रमाण भी सामान्य विशेषात्मक वस्तु को जानेगा। ठीक है, इस प्रकार से हमारे यहाँ पर आज एक दिन में एक अध्याय यहाँ पर एक परिच्छेद कंप्लीट हो गया है। अब पंचम परिच्छेद की चर्चा अपन यहाँ पर कल करेंगे। ठीक है, बोलिए महावीर भगवान की। जय।